हिमाचल उपचुनाव से जुड़ी हुई इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी फिलहाल आपको बताने जा रही है। बड़ी खबर मंडी जिले के सुंदरनगर से आपकी टीवी स्क्रीन पर है। सुंदरनगर में सीएम Jai Ram Thakur ने जनसभा की है और ये आपको बता दें कि करसोग में उनकी जनसभा हुई और कांगू अंबेडकर भवन में वो जनसभा करने वाले हैं। आज शाम पांच बजे चुनाव प्रचार थम जाएगा। करसोग में सीएम Jai Ram Thakur ने जनसभा की और इसके अलावा आपको ये भी जानकारी दे दें कि सुंदरनगर में कांगू और अंबेडकर भवन में भी सीएम Jai Ram Thakur तीन बजे के बाद जनसभा करेंगे। तो जनता को संबोधित मुख्यमंत्री Jai Ram Thakur करेंगे और ये भी आपको जानकारी दे दें कि सीएम Jai Ram Thakur अभी तक सरकार की तरफ से क्या कुछ योजनाएं चलाई गई है और विकास के नाम पर बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में वोट की अपील कर रहे हैं। हिमाचल उपचुनाव से ही जुड़ी हुई इस वक्त की बड़ी खबर अब आपको सोलन जिले के Arki विधानसभा क्षेत्र से बताने जा रहे हैं। Arki पहुंचे छत्तीसगढ़ के CM Bhupesh Baghel और तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है। प्रदेश कांग्रेस प्रभारी राजीव शुक्ला भी उनके साथ मौजूद। पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत उनका किया और थोड़ी ही देर में जनसभा भी करेंगे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल। तो हिमाचल उपचुनाव से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर फिलहाल लाइव तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है। Arki विधानसभा क्षेत्र पहुंचे हैं छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और जनता का सैलाब किस तरह से उमड़ा है तस्वीरें आप देख सकते हैं। जनसभा फिलहाल वो कर रहे हैं। कांग्रेस प्रभारी राजीव शुक्ला भी उनके साथ मौजूद है।
वो पांच का काम सौ रुपए की।
तो Arki विधानसभा क्षेत्र से ये लाइव तस्वीरें फिलहाल आपको दिखा रहे हैं, जहां छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल जनसभा कर रहे हैं।
मनमोहन सिंह ने अटल टनल का अटल टनल की सारी परियोजना कराए, सारा पैसा काम कराया जो है ये तो भाजपा भारी और काम के नाम से किया। अब आप याद करिए,
सभा क्षेत्र में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पहुंचे हैं, उनके साथ राजीव शुक्ला भी मौजूद। फिलहाल राजीव शुक्ला की तरफ से जनता को संबोधित वो कर रहे हैं और साथ ही साथ ये भी आपको बता दें कि कुछ देर बाद भूपेश बघेल भी जनसभा करेंगे और जनता को संबोधित वो करेंगे।
डेढ़ सौ रुपए लीटर पेट्रोल देके दो सौ रुपये हो गया, पूरा पूरा और ऊर्जा मंत्री प्रदेश का हमारे एक सौ बीस डॉलर का एक बैरल मिलता, साठ डॉलर रुपए में देते थे।
तो चलिए अब आपको एक और बड़ी खबर से मुखातिब करवाते हैं। जुब्बल कोटखाई से बड़ी खबर है। प्रचार के आखिरी दिन जुब्बल कोटखाई पहुंचे केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर। स्टार प्रचारक भी हैं, पार्टी कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत उनका किया है। थोड़ी ही देर में वो भी जनता को संबोधित करेंगे। जनसभा केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर करेंगे। तो जुब्बल जुब्बल नावर कोटखाई अनुराग ठाकुर पहुंचे हैं। आज शाम पांच बजे चुनाव प्रचार थम जाएगा और इसी को लेकर पूरी ताकत सत्ता पक्ष हो या फिर विपक्ष, दोनों की तरफ से चुनाव प्रचार में झोंकी जा रही है। पार्टी कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत जुब्बल नावर कोटखाई में अनुराग ठाकुर का किया। थोड़ी ही देर में जनसभा भी अनुराग ठाकुर करने वाले हैं। अब जुब्बल कोटखाई से ही एक और बड़ी खबर आपको बताने जा रही है। बड़ी खबर आजाद प्रत्याशी चेतन बरागटा से जुड़ी हुई है। कोटखाई में चेतन बरागटा ने रैली निकाली है। तस्वीरें आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है। आजाद प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं। बीजेपी से टिकट पहले चाहते थे और आज चुनाव प्रचार का क्योंकि आखिरी दिन है और आखिरी दिन उनकी तरफ से चुनावी रैली निकाली गई है और किस तरह से इस रैली में सैलाब उमड़ा है, तस्वीरें आप साफ तौर पर देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की एक और विधानसभा की तीन सीटों के लिए हो रहे उपचुनाव में चुनाव प्रचार शाम के समय थम जाएगा। इसके साथ ही अंतिम दिन के लिए सत्तारूढ़ बीजेपी और मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस ने पूरी ताकत झोंक दी है। बीजेपी के स्टार प्रचारक और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर जुब्बल कोटखाई क्षेत्र में गरजे तो वहीं पर मुख्यमंत्री Jai Ram Thakur करसोग में जनसभा करते हुए नजर आए। ये भी आपको जानकारी दे दें कि कांग्रेस की ओर से छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और कांग्रेस प्रभारी राजीव शुक्ला Arki में प्रचार के लिए पहुंचे हैं। कुछ देर पहले तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई थी और ऐसे में आज शाम पांच बजे चुनाव प्रचार थमने वाला है और सभी प्रत्याशियों की तरफ से, साथ ही साथ सत्ता पक्ष और विपक्ष की तरफ से जो स्टार प्रचारक हैं वो भी ग्राउंड पर मौजूद है और पूरी ताकत चुनाव प्रचार में झोंक चुके हैं। तो इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा जानकारी के लिए हमारी टीम ग्राउंड पर मौजूद है। विकास शर्मा शिमला से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। साथ ही आपको बता दें कि मंडी से पूजा हमारे साथ जुड़ी हुई है और सुरेश शर्मा भी इस वक्त हमारे साथ फिलहाल जुड़े हुए हैं। सबसे पहले विकास, आपका रुख करना चाहेंगे क्योंकि चुनाव प्रचार थमने में अब कुछ ही समय बचा है। ओवरऑल हिमाचल की अगर बात करें तो कहां कहां से कौन प्रचार कर रहा है, विस्तार से बताइए।
बिल्कुल, देखिए मतदान केंद्रों में जो है वो ई वी एम मशीनों का अब पहुंचने का सिलसिला जारी है और आज भी कुछ मशीनें जो हैं वो भेजी जाएंगी, वी वी पैट जो मशीनें हैं वो भी भेजी जाएंगी। और ऐसे में जो चुनाव आयोग है पूरी तरह से तैयारियां पहले ही कर ली गई थी और इस बाबत जो सुरक्षा के इंतजामात हैं उसके लिए भी एक बार फिर से जो है वो वहां पर बात की जा रही है और सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम होने का भी दावा जो है वो यहाँ पर किया जा रहा है।
जी
लेकिन इसी बीच जो मतदान है उसकी प्रतिशतता जो है वो ज्यादा से ज्यादा हो, ज्यादा से ज्यादा लोग जो है अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें, इसको लेकर लगातार प्रयास जो है वो किए जा रहे हैं, चाहे वो नुक्कड़ नाटक किए जाएं, जागरूकता के बड़े बड़े जो मिशन है वो किए गए। और इसके साथ साथ अब ये कहा जा रहा है कि लोग ज्यादा से ज्यादा आए और जो ये मतदान है इसमें जो है वो लोग भाग लें। इसके साथ ही जो चुनावी रैलियां हैं वो भी चरम पर हैं और बड़े नेता जो हैं वो आज चुनावी रैलियां जो है हिमाचल प्रदेश में जगह जगह चारों उपचुनाव सीटों में जो है वो लगातार की जा रही हैं। और ऐसे में जो संसी जो संसदीय क्षेत्र है मंडी, बहुत बड़ा क्षेत्र है और ऐसे में सत्रह विधानसभा क्षेत्र जो है वो इसी संसदीय सीट में है। ऐसे में अगर पूरे भारत की अगर बात करें तो दूसरे नंबर पर ये इतनी बड़ी जो संसदीय सीट है मंडी। और ऐसे में निश्चित रूप से जो कांटे की टक्कर है वो चारों ही जो उपचुनाव है चारों उपचुनावों में देखने के लिए मिल रही है। सबसे पहले अगर जुब्बल कोटखाई की बात करें तो जुब्बल कोटखाई में त्रिकोणीय मुकाबला है, लेकिन आज एक बड़ा घटनाक्रम वहां पर हुआ है। सबसे पहले भूपेश बघेल जो कि जिनको वहां पर जाना था और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं, हिमाचल दौरे पे हैं, Arki पहुंचे लेकिन खड़ा पत्थर जो है वो नहीं गए। इसी बीच जो अनुराग ठाकुर हैं वो भी वहां पर प्रचार करते नजर आए, बड़ी जनसभा को संबोधित उन्होंने किया। लेकिन अगर हम चेतन बरागटा की बात करें तो आज एक ऐतिहासिक क्षण उनके लिए भी जरूर होगा। खुश तो बहुत होंगे चेतन बरागटा क्योंकि आज की जो रैली उनकी जो फाइनल विधानसभा जो उनकी जनसभा आज वहां पर हुई है उसमें हजारों की तादाद में लोग जो हैं वो इकट्ठा हुए और अपना दमखम वहां पर दिखाया। कुल मिलाकर चेतन बरागटा ने आज अपना शक्ति प्रदर्शन वहां पर किया है। और उसके साथ साथ अगर हम Arki की बात करें तो Arki में भी मुकाबला जो है वो नेक टू नेक यानी कि कांटे की टक्कर जो है वहां पर माना जा रहा है।
जी जी
एक तरफ बीजेपी के बड़े चेहरे जो है वहां पर प्रचार करते नजर आए, वहीं कांग्रेस की तरफ से भी प्रचार प्रसार जो है वहां पर किया गया। इसके साथ ही फतेहपुर है, फतेहपुर में भी त्रिकोणीय मुकाबला है। राजन सुशांत जो कि पूर्व में मंत्री रहे हैं, विधायक रहे हैं, सांसद रहे हैं, ऐसे में बड़ा दमखम जो है शक्ति प्रदर्शन के साथ वहां पर किया जा रहा है। और ऐसे में भाजपा जो भाजपा है, भाजपा के प्रत्याशी भी हैं, इसके साथ साथ कांग्रेस के प्रत्याशी भी हैं, लेकिन त्रिकोणीय मुकाबले के हिसाब से वहां पर इसे देखा जा रहा है।
जी विकास
जो भवानी पठानिया है, अपने पिताजी जो कि सुजान सिंह पठानिया, उनकी मौत के बाद जो है अब वो वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं। कुल मिलाकर मंडी अगर बात करें तो तमाम ये जो बड़े उपचुनाव जो है इस समय यहाँ पर हो रहे हैं, बड़े चेहरे जो है इस बार चुनाव प्रसार में आज सामने आए हैं। लेकिन आज शाम छह बजे के बाद पूरी तरह से चुनाव जो प्रचार है ये पूरी तरह से यहाँ पर थम जाएगा।
जी तो प्रचार थमने वाला है, क्योंकि हमारे साथ इस वक्त सुरेश शर्मा भी मौजूद है और पूजा भी मौजूद है। सबसे पहले उसके बाद सुरेश का रुख करते हैं। सुरेश, आपसे जानना चाहेंगे कि आप इस वक्त कहाँ मौजूद है, क्योंकि आपके बैकग्राउंड में काफी भीड़ भी नजर आ रही है।
जी, मैं आपको बता दूं, इसमें हम जुब्बल के अंटी में हैं, जहां पर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर जनसभा को संबोधित करने वाले हैं। आपको बता दें कि जुब्बल और कोटखाई में पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने एक महिला को प्रत्याशी बनाया है।
जी
इससे पूर्व का जो इतिहास रहा है, दोनों राजनीतिक पार्टियों ने कभी भी महिला को प्रत्याशी नहीं बनाया है। तो इस लिहाज से भारतीय जनता पार्टी ने ये जो पूरे देश में उपचुनाव हो रहे हैं, उसमें पहली बार परिवारवाद के खिलाफ जो कैंची चलाई है, उसकी भेंट कहीं ना कहीं चेतन बरागटा भी चढ़े हैं और उसके बाद एक महिला प्रत्याशी को यहाँ पर जो है मैदान में उतारा है, नीलम सराय को। तो अब जो बागी हुए हैं चेतन बरागटा और उनके साथ मंडल के कई कार्यकर्ता भी बागी हुए हैं। तो संगठन मजबूती और पार्टी की एकजुटता के लिए केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर यहाँ पर है, प्रदेश सरकार के आला नेता और मंत्री भी यहाँ पर है और जनता को संबोधित कर रहे हैं। जी।
मंडी की अगर बात करें तो सुंदरनगर में आज ताबड़तोड़ जनसभाएं मुख्यमंत्री Jai Ram Thakur की करसोग में जनता को संबोधित उन्होंने किया। इसके बाद क्या उनका कार्यक्रम रहने वाला है पूजा?
जी, आज जिस तरह से Jai Ram Thakur जी सुंदरनगर में अपनी जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं, उसी के साथ आज सुनने में आ रहा है कि शाम को मुख्यमंत्री Jai Ram Thakur जी लोगों के घरों घरों में जाकर भी जो है अपना प्रचार प्रसार जोरों पर रखेंगे, उनसे भी वोटों की अपील करेंगे। साथ ही आज ये भी खबर आ रही है कि मंडी जिला में जो Jai Ram Thakur जी आएंगे वो शाम को हर एक व्यक्ति से वोट की अपील करेंगे कि भाजपा को किस तरह से आगे लाए और भाजपा को इस बार विजयी बनाए।
जी विकास, अगर पोलिंग पार्टीज की बात करें तो कहा यह जा रहा है कि आज से पोलिंग पार्टियां भी रवाना होना शुरू हो जाएंगी।
बिल्कुल, देखिए कुछ दिन पहले ही ये प्रक्रिया शुरू कर ली गई है, जो कि कबायली इलाके हैं, जनजातीय इलाके हैं, वहां के लिए जो है जिस तरह से चंबा भरमौर की अगर बात करें तो चंबा जिले का जो भरमौर इलाका है या फिर पांगी इलाका है, यहाँ पर पहले ही ये ई वी एम मशीन्स और वी वी पैट मशीन्स जो हैं वो वहां पर भेज दी गई थी।
जी
और इसके अलावा अगर हम काजा की बात करें, लाहौल स्पीति का इलाका है, ऐसे ही जनजातीय जो इलाके हैं जहां पर बर्फबारी होने की आशंका जो है वो पहले से जताई जा रही थी, तो ये हेलीकॉप्टर के जरिए भी जो ई वी एम मशीन्स हैं या वी वी पैट मशीन्स हैं ये यहाँ पर भेजी गई हैं। इसके साथ ही आज से भी प्रक्रिया जो है वो शुरू होनी है। आज भी बहुत से ऐसे इलाके हैं जहां पर ई वी एम मशीन्स जो हैं वो भेजी गई हैं। पिछले कल भी हमने देखा जो रामपुर के इलाके हैं वहां के लिए ई वी एम मशीन्स भेजी गई हैं। इसी के साथ साथ कल ये प्रक्रिया पूरी तरह से थम जाएगी, यानी कि ई वी एम को स्थापित करने की जो प्रक्रिया है कल देर शाम तक जो है इसे पूरी कर लिया पूरी तरह से कर लिया जाएगा।
जी
और इसके साथ ही जो पचास फीसदी ऐसे मतदान केंद्र होंगे उनको वेबकास्टिंग के जरिए जोड़ा गया है, यानी कि सीधे तौर पर नजर जो है यहाँ पर जो चुनाव आयोग है उसकी जरूर मतदान केंद्रों पर यहाँ पर वेबकास्टिंग के जरिए जो है वो रहेगी, जिसमें जो हालात होंगे वहां के उसको पूरी तरह से जो है वहां पर लाइव देखा जा सकेगा।
जी ठीक है, शुक्रिया विकास शर्मा, पूजा और सुरेश शर्मा इस तमाम जानकारी के लिए।
इसके साथ ही।
तो आपको बता दें चुनाव प्रचार थमने में अब कुछ ही समय बचा है और ऐसे में सत्ता पक्ष और विपक्ष की तरफ से प्रत्याशी हों या फिर स्टार प्रचारक, दोनों की तरफ से ही पूरी ताकत झोंकी जा रही है। तो चलिए अब आपको ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं कि कौन कौन से प्रत्याशी कहां से चुनाव लड़ रहे हैं। मंडी लोकसभा क्षेत्र की अगर बात करें तो ब्रिगेडियर खुशहाल बी जे पी प्रत्याशी है। कांग्रेस प्रतिभा कांग्रेस से प्रतिभा सिंह चुनावी रण में उतरी हैं। फतेहपुर विधानसभा क्षेत्र की अगर बात करें तो बलदेव ठाकुर बी जे पी से और Arki विधानसभा क्षेत्र में रतन सिंह पाल और संजय अवस्थी के बीच टक्कर है। साथ ही जुब्बल कोटखाई विधानसभा क्षेत्र में रोहित ठाकुर कांग्रेस से, बी जे पी से नीलम सरैक और चेतन बरागटा भी चुनावी रण में है। तो छत्तीसगढ़ के CM Bhupesh Baghel इस वक्त जनता को संबोधित कर रहे हैं, सीधे आपको Arki ले चलते हैं।
हम लोगों को उठा दिया। इन लोगों की बस की बात नहीं है, कर सकते हैं, बदलाव सकते हैं, बदलाव सकते हैं, सब कोरोना आया आपके पास नहीं मिला, एक चीज नहीं मिल रहा था, रेमडेसिविर की दवाई नहीं मिल रही थी, अभी तो कोयला नहीं मिल रहा। तो ये ऑक्सीजन के
कर सकते, न कोयला से व्यापार कर सकते, न हवाई व्यापार कर सकते, न पेट्रोल और डीजल की कीमतों को कंट्रोल कर सकते। इनके हाथ में कुछ नहीं है। इनका काम राम नाम जपना, राम माला। ये हमेशा आपको पता है क्या है। मैं बहुत ज्यादा देर आप नहीं कहूंगा, मुझे वापस जाना है, लेकिन एक बात कहना चाहता हूँ। राजा जी के जो कार्य है उसे हमको आगे बढ़ाना है। राजा जी के जो सपने हैं उसे हमको पूरे करने हैं। और राजा जी आके Arki में कांग्रेस के कर्जा किसान ध्वज उन्होंने ऊंचा किया है, उस ध्वज को नीचे नहीं होने देना है। एक और पंजाब को लेकर राजा साहब को श्रद्धांजलि न केवल Arki के लिए, हिमाचल प्रदेश में जहां जहां चुनाव हुए उसमें भी देंगे। और छत्तीसगढ़ से आए, छत्तीसगढ़ धान का कटोरा कहलाता है। तो हमारे यहाँ चावल ज्यादा खाते हैं और जब हंडी में चावल पकाते हैं ना, खाने हैं, बहुएं हैं, एक दाना छू के बता देते हैं। तो अब हिमाचल में केवल एक साल एक साल पहले ही ये पता है कि नहीं पता है, जयराम जी कहने का समय आया ही नहीं आया भारतीय जनता पार्टी Jai Ram Thakur को, वो Arki की जनता तय करेंगे। और आने वाले तीस तारीख को आप।
तो Arki विधानसभा क्षेत्र पहुंचे हैं छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल। उनकी तरफ से क्या कहा गया फिलहाल आपने सुना। चुनाव प्रचार में डटे हैं और आज शाम छह बजे चुनाव प्रचार खत्म हो जाएगा।
तो साल दो हज़ार उन्नीस में हुए लोकसभा चुनाव की जानकारी आपको देते हैं कि मंडी लोकसभा सीट में कितने लोगों ने मतदान किया था, किसकी जीत हुई थी। साल दो हज़ार उन्नीस में आपको जानकारी दे दें कि नौ लाख तिरतालीस हजार से ज्यादा मतदाताओं ने वोट किया था। दिवंगत रामस्वरूप शर्मा की जीत हुई थी। रामस्वरूप से हारे थे कांग्रेस के प्रत्याशी आश्रय शर्मा। रामस्वरूप को छह लाख सैंतालीस हजार एक सौ नवासी वोट मिले थे। तो साल दो हज़ार उन्नीस में मंडी लोकसभा चुनाव हुए थे और नौ लाख तिरतालीस हजार एक सौ अड़तालीस लोगों ने मतदान किया था। अब साल दो हज़ार सत्रह में विधानसभा जो चुनाव हुए थे उसकी जानकारी फिलहाल आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है। साल दो हज़ार सत्रह में विधानसभा चुनाव हुए थे। फतेहपुर में अट्ठावन हजार छह सौ पैंसठ लोगों ने मतदान किया था। Arki में कुल चौसठ हजार आठ सौ तिरासी लोगों ने वोट डाले थे और जुब्बल कोटखाई की अगर बात करें तो चौवन हजार सात सौ छह लोगों ने वोट किया था। चौहत्तर दशमलव चार पांच प्रतिशत लोगों ने हिमाचल विधानसभा चुनावों में साल दो हज़ार सत्रह में हुए थे विधानसभा चुनाव मतदान किया था। हिमाचल उपचुनाव की बढ़ती सरगर्मी में नेताओं की तरफ से जमकर बयानबाजियों का दौर जारी है। नूरपुर में वन मंत्री राकेश पठानिया ने मुकेश अग्निहोत्री पर तंज कसे, सुनिए।
नहर का, शाह नहर का जो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो चुका है। अब जब प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया, सारे अधिकारी वहां से ट्रांसफर हो गए, तो उस दफ्तर का क्या औचित्य रह गया? नंबर एक, विधायक कौन था? सुजान सिंह पठानिया। किस पार्टी का था? कांग्रेस पार्टी का। कोई बयान देखा आपने? कोई स्टेटमेंट देखा आपने? अगर बीमार थे, वो बीमार थे, क्या मुकेश भी बीमार था? मुकेश को भी लकवा मारा हुआ था। मुकेश आगे बोलता ना यहाँ पे, आज चुनाव आ गए तो इसको याद आ गया। हम कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहे हैं, आप इसकी धज्जियां उड़ा रहे हैं। हम टीके लगा रहे हैं, आप धज्जियां उड़ा रहे हैं। इसका जवाब मुकेश अग्निहोत्री देगा या आशा कुमारी देगी?
किन्नौर की अगर बात करें तो किन्नौर में जल विद्युत परियोजना के विरोध में रारंग, आकपा, खादुरी, जंगी और आसपास के कई गांवों के लोगों ने रोष प्रकट किया है। बता दें कि इस परियोजना से प्रभावित होने वाले लोगों ने मंडी लोकसभा उपचुनाव का बहिष्कार करने का फैसला किया। लोगों का कहना है कि इस परियोजना से कई लोग बुरी तरह से प्रभावित होंगे और ऐसे में सरकार जनता की बातों पर कोई ध्यान नहीं दे रही।
रारंग संघर्ष समिति और यू जो रारंग पंचायत के जितने भी क्लब हैं उन्होंने संघर्ष समिति के साथ बैठक की। तो मीटिंग में यह निर्णय लिया गया कि हमें नोटा की बजाय इस चुनाव का बहिष्कार करना चाहिए। जैसा कि हम आप सभी ने देखा कि सोशल मीडिया में बहिष्कार का भी काफ़ी चीज़ें आ रहा था। हमने नोटा प्रेफर करा था, लेकिन हमारे जो जो बड़े बुजुर्ग हैं उन्होंने हमें बहिष्कार का सुझाव दिया। उन्होंने कहा कि हम नोटा से एक कदम आगे जाके बहिष्कार करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो हमारे मुद्दे हैं उन चीज़ों को सुना नहीं जा रहा है और हमारा सिचुएशन नोटा के उसमें नहीं है। हम पुरजोर विरोध करेंगे और इसका बहिष्कार करेंगे।
चलिए वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पार हरियाणा से जुड़ी हर बड़ी खबर आप तक पहुंचाएंगे। देखते रहिए Janta TV.